My name is Rohan मेरा नाम रोहन है। I work in bank मैं बैंक में नौकरी करता हूँ या बैंक में काम करता हूँ। I am working in bank from last five years मैं पिछले पाँच सालों से बैंक में जॉब कर रहा हूँ। I am thirty five year old मैं पैंतीस साल का हूँ। This time I celebrated my thirty fifth birthday इस समय मैंने अपना पैंतीसवां जन्मदिन मनाया। I am sorry मुझे माफ़ करना। This time I could not invite anyone in my birthday इस समय मैं अपना जन, अपने जन्मदिन में किसी को भी नहीं बुला सका। बाय द वे वैसे this time I did not celebrate my birthday वैसे इस समय मैंने अपना जन्मदिन नहीं मनाया। टू टेल द ट्रूथ सच कहूँ या सच बताऊँ बिकॉज़ क्योंकि I went to Allahabad मैं गया था Allahabad for bank work bank के काम से। बिकॉज़ ऑफ़ दिस इस कारण या इस वजह से I could not celebrate my birthday properly इसलिए मैंने अपना जन्मदिन सही तरह से प्रॉपरली मीन्स सही तरह से नहीं मनाया। आई यूजुअली अक्सर मैं celebrate my birthday with my parents अक्सर मैं अपना जन्मदिन अपने मम्मी पापा के साथ क्या करता हूँ? मनाता हूँ। बट दिस टाइम मगर इस समय या इस बार I could not even give them time मैं उन्हें भी टाइम नहीं दे सका या मैं उन्हें भी टाइम नहीं दे पाया। कुड का यूज़ हम कहाँ पे करते हैं? कोई भी काम नहीं कर सका या कोई भी काम नहीं कर पाया। अगर प्रेजेंट में हम यूज़ करते हैं, मैं नहीं कर सकती या मैं नहीं कर पाऊँ, कर सकूँगी तो हम कैन का यूज़ करते हैं। वही कैन का जो पास्ट होता है वो कुड हो जाता है। तो इस समय मैं उनको भी टाइम नहीं दे पाया। These days आजकल I am not able to give time even to myself myself means खुद को, अपने आप को। इन दिनों आजकल मैं अपने आप को भी टाइम नहीं दे पा रहा हूँ। I know मैं जानता हूँ यू गाइस आप लोग आर एंग्री आप लोग क्या होंगे मुझसे? नाराज़ होंगे विद मी मुझसे बिकॉज़ क्योंकि I am not able to give you time मैं आप लोगों को क्या नहीं दे पा रहा हूँ? टाइम नहीं दे पा रहा हूँ। द ट्रू इज़ दैट सच तो यह है कि I am not even able to give time to myself सच तो यह है कि मैं खुद को भी टाइम नहीं दे पा रहा हूँ। ये आपका एक एडवांस स्ट्रक्चर्स है। The tell the truth okay.
I leave the bank at five o'clock मैं शाम को पाँच बजे बैंक से निकलता हूँ। As I reach home by seven o'clock जैसे तैसे मैं घर पहुँचता हूँ सात बजे। मोर ओवर और तो और मोर ओवर मीन्स और तो और I do not even talk to my family और तो और मैं अपने घर वालों से तक बात नहीं करता हूँ। I leave the office at five o'clock in the evening मैं शाम को पाँच बजे बैंक से निकलता हूँ। शाम को I reach home at seven after that I get fresh उसके बाद मैं सात बजे जब घर पहुँचता हूँ, फिर फ्रेश होता हूँ। I make tea for myself मैं अपने लिए चाय बनाता हूँ। I have tea चाय पीने के लिए भी हैव का यूज़ करते हैं या फिर ड्रिंक का भी आप यूज़ कर सकते हो। I have tea and snack मैं चाय नाश्ता करता हूँ। I watch the news for a while for a while means थोड़ी देर। मैं वॉच में ना देखना तो मैं थोड़ी देर क्या देखता हूँ? न्यूज़ देखता हूँ। Then while watching the news फिर न्यूज़ देखते देखते वाइल का यूज़ हम दो जगह पे करते हैं। एक तो कंपैरिजन जब हम कब कहीं पे करते हैं तब हम वाइल का यूज़ करते हैं और एक जब हमें बोलना होता है टीवी देखते देखते, खाना खाते खाते, मोबाइल में बातें करते करते, जब इस टाइप के सेंटेंसेस बोलने होते हैं तब हम वाइल का यूज़ करते हैं और जबकि के लिए तो हम वाइल का यूज़ करते ही हैं, ठीक है। तो एक तुलना करने के लिए, तुलना कैसे होती है? मैं स्कूल गया जबकि तुम घर पे बैठी थी, मैं फ़ोन में बात कर रहा था जबकि तुम टीवी देख रही थी, या फिर ये इस तरह के सेंटेंसेस कि खाना खाते खाते या टीवी देखते देखते, उसके बाद आपको वर्ब में क्या लगानी है? आईएनजी फॉर्म लगानी है, ठीक है। फिर टीवी देखते देखते या न्यूज़ देखते देखते आई स्टार्ट फीलिंग लेज़ी, मुझे आलस आने लगता है। After that I don't know when I fell asleep, उसके बाद पता नहीं मैं कब सो जाता हूँ। I don't even know, मुझे पता ही नहीं चलता। देन सडनली, और जब अचानक से when I wake up, मैं उठता हूँ, when I see the time, जब मैं टाइम देखता हूँ, sometimes it is twelve o'clock, कभी बारह बज रहे होते हैं, sometime it is eleven o'clock और कभी ग्यारह बज रहे होते हैं। आफ्टर that, उसके बाद I cook for myself, उसके बाद मैं अपने लिए खाना बनाता हूँ। Food that can be made quickly, खाना ऐसा जो बन सके ईजिली, जल्दी से, क्विकली जल्दी से, लाइक जैसे मैगी और सैंडविच, जैसे मैगी जल्दी से बन जाती है और सैंडविच जल्दी से बन जाता है, ऐसे मैं अपने लिए बनाता हूँ जो जल्दी से बन जाए। देन आई ईट क्विकली, फिर मैं जल्दी से खाता हूँ। I drink a glass of milk, मैं फिर जल्दी से एक दूध का ग्लास पीता हूँ। And then go to sleep, उसके बाद सो जाता हूँ। Then I wake up at five o'clock in the morning, ऐसे ही बोल सकते हो, या फिर wake up at five A M, ऐसे ही बोल सकते हो। Of office, for office, office के लिए फिर मैं पाँच बजे उठता हूँ। First thing in the morning, सुबह में जो सबसे पहली चीज़ होती है, आई वेक अप, मैं उठता हूँ, फ्रेश होता हूँ, एंड मेक my self tea और अपने लिए खुद के लिए चाय बनाता हूँ। आफ्टर that उसके बाद आफ्टर ड्रिंकिंग टी चाय पीने के बाद I do a little exercise मैं थोड़ी सी एक्सरसाइज करता हूँ एंड और then make breakfast for myself और अपने लिए नाश्ता बनाता हूँ। And also make lunch for the office और अपने ऑफ़िस के लिए क्या करता हूँ? लंच बनाता हूँ। I can't eat well at night मैं रात को अच्छे से नहीं खाता हूँ या अच्छे से नहीं खा पाता हूँ। That's why I make my lunch very well इसलिए मैं अपना लंच जो होता है बहुत अच्छे से बनाता हूँ क्योंकि मैं रात को अच्छे से नहीं खा पाता हूँ, ठीक है? It contain rice उसमें चावल होता है प्लस दाल होती हैं और वेजिटेबल्स और सब्ज़ियाँ होती हैं एंड सैलेड और क्या होता है? सलाद होता है। If you are not able to eat well for the whole day अगर आप पूरे दिन अच्छे से खाना नहीं खा पाते हो then at least one time you should eat well तो कम से कम एक टाइम आपको बहुत अच्छे से खाना खाना चाहिए। That's why I wake up on time इसलिए मैं टाइम से उठता हूँ and make myself lunch for the day और दिन के लिए अपने लिए क्या बनाता हूँ? लंच बनाता हूँ। आफ्टर that और उसके बाद एज सुन एज जैसे ही नाइन ओ क्लॉक नौ बजते हैं I leave for my office मैं अपने ऑफ़िस के लिए निकल जाता हूँ। तो कितने सिंपल तरीके से मैं आपको बता रही हूँ, कैसे सिंपल तरीके से आपको पहले hindi में कुछ पॉइंट्स लिख लेने हैं अपने Daily Routine के, या किसी के भी, या फेक ऐसी कुछ भी मन धड़क कुछ भी बना लो और उसके बाद उसको ट्रांसलेट करो और प्रैक्टिस करो, प्रैक्टिस बोलने की, तो उससे आपको बहुत फ़ायदा मिलेगा। तो इसी तरह से मेरी वीडियो को देखने के लिए लाइक कीजिए, प्लीज़ सब्सक्राइब भी ज़रूर कीजिए, इससे मुझे मोटिवेशन मिलता है। अगर आप लोग मुझे मोटिवेट नहीं करोगे तो फिर मैं वीडियो भी कैसे बनाऊंगी। तो प्लीज़ अपने घर में भी मेरे चैनल को सब्सक्राइब कराइए ताकि मैं आप लोगों को टाइम दे सकूं, है ना। Thank you so much for watching my channel, my video. Thank you.